अपने शरीर पर टैटू बना के चीज़ें याद रखना, ये तो हमने शायद आमिर खान को ही करते हुए देखा था। तो क्या आपको उनकी फिल्म गजनी याद है? तो क्या आने वाले समय में उनकी फिल्म गजनी का सीक्वल आने वाला है? और कौन है वो एक्टर्स जिन्हें इस फिल्म के लिए अप्रोच किया गया है? तो आइए जानते हैं। Hello and welcome to Bollygrad Studioz, मैं जैनी शाहनवाज आप सभी का स्वागत करती हूँ इस वीडियो में, जहां आज हम बात करने वाले हैं अपकमिंग फिल्म ghajini 2 के बारे में। दोस्तों, आमिर खान बॉलीवुड के एक ऐसे एक्टर हैं जिनकी फिल्मों का इंतज़ार सभी को रहता है, जिनकी फिल्मों को लेकर सब लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहते हैं। अब जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आमिर खान साल में एक या दो फिल्में ही लेकर आते हैं, लेकिन उनकी ये फिल्में सुपरहिट होती हैं, तो उनकी ऐसी फिल्मों को देखने के लिए भला फैंस कैसे एक्साइटेड ना हो। अब बात करी जाए उनकी साल 2008 में आई साइकोलॉजिकल थ्रिलर फिल्म गजनी की, तो दोस्तों वो फिल्म आमिर खान की ही तरह अलग सी फिल्म थी, यूनिक फिल्म थी। जी हाँ, उस फिल्म की कहानी बहुत ज़्यादा अलग थी। फिल्म में आमिर खान और आसिन की जोड़ी हम सभी को नजर आई है। आमिर खान जहां हमें इस फिल्म में स्मार्ट बिजनेसमैन संजय सिंघानिया उर्फ सचिन के रोल में नजर आए हैं, वहीं दूसरी तरफ उनका बॉल्ड साइकोपैथ लुक भी हम सभी को देखने को मिला है। जी हाँ, फिल्म में आसिन हमें कल्पना यानी कि एक मॉडल के किरदार में नजर आई हैं। फिल्म में हम सभी को Jiah Khan भी एक जर्नलिस्ट के किरदार में नजर आई थी। अब बात करी जाए दोस्तों आमिर खान की, तो इसका मतलब ये है कि इस फिल्म में हमने आमिर का सीरियस अवतार देखा, उनका रोमांटिक अवतार देखा और इतना ही नहीं उनका अग्रेसिव अवतार भी देखा। जी हाँ दोस्तों, फिल्म में जब आमिर खान अपनी लवर कल्पना को अपनी आंखों के सामने मरता हुआ देखते हैं तो उसके मर्डर के बाद वो एक साइकोपैथ में, एक ऐसे इंसान में बदल जाते हैं जिसको 15 मिनट से ज़्यादा चीज़ें याद नहीं रहती। जी हाँ, और इस वजह से वो अपने शरीर पर लिख लिख कर चीज़ें याद रखता है। तो दोस्तों अब इस फिल्म में आमिर ने अपनी एक्टिंग का भरपूर प्रदर्शन किया है और इतना ही नहीं, दर्शकों ने इस फिल्म को इतना ज़्यादा पसंद किया था, इतना ज़्यादा प्यार दिया था कि इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कलेक्शन किया। बात करी जाए फिल्म को लेकर दर्शकों के रिएक्शन की, तो दोस्तों बहुत से लोग तो फिल्म को देखकर रोते हुए सिनेमाघर से बाहर आए थे। अब बात करी जा रही है फिल्म के सीक्वल की, तो सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता दूं कि फिल्म के सीक्वल की खबर लास्ट ईयर ही आ गई थी। जी हाँ, फिल्म के सीक्वल की खबर लास्ट ईयर ट्विटर पे कुछ ट्वीट्स के जरिए फैलाई गई थी। जी हाँ, उसके बाद फिल्म के मेकर्स और रिलायंस एंटरटेनमेंट के ऑफिशियल पेजेस से फिल्म का ऐलान किया गया। अब दोस्तों बताया जा रहा है कि फिल्म से जुड़े काफ़ी नाम सामने आ रहे हैं, तो उससे पहले तो मैं आप सभी को बता दूं कि हमें लीड रोल में कौन दिखने वाले हैं। तो दोस्तों हम सभी को लीड रोल में दिखने वाले हैं वापस से हम सभी के चहीते मिस्टर परफेक्शनिस्ट यानी कि आमिर खान। बात करी जाए फिल्म में नजर आने वाले और हीरो हीरोइंस की, तो कुछ नाम सामने आए हैं, जिनमें से अजय देवगन, कियारा आडवाणी और सारा अली खान, ये तीन नाम हैं। अब दोस्तों खबरों की माने तो सारा अली खान फिल्म में हमें डॉक्टर के किरदार में नजर आ सकती हैं, लेकिन अभी तक सारा अली खान ने इस फिल्म के लिए हामी नहीं भरी है। वहीं दूसरी तरफ अजय देवगन और कियारा आडवाणी ने भी फिल्म को लेकर कोई जवाब नहीं दिया है।
तो दोस्तों ये एक बहुत बड़ी वजह बन सकती है इस फिल्म के लेट होने की। तो आप सभी को क्या लगता है कि क्या इनमें से कोई इस फिल्म में हम सभी को नजर आ सकता है? क्या ये लोग इस फिल्म के लिए हाँ कर देंगे? अब बात करी जाए फिल्म की रिलीज डेट की, तो दोस्तों उसके बारे में अगर आपको जानना है या फिर इस फिल्म से जुड़ी कुछ और इंटरेस्टिंग इनसाइट स्टोरीज आपको जाननी है तो हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा। तब तक के लिए हमारे चैनल Bollygrad Studioz को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए मैं जैनी शाहनवाज लेती हूँ आप सभी से विदा।